हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको 2.1 Home Theater Board का कंप्लीट Wiring करके दिखाएंगे और उसके साथ यहाँ पे जो Cooling Fan रखा हुआ है इसका भी Connection मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो यहाँ पे Cooling Fan लगाने से दोस्तों ये आपको फ़ायदा होगा कि जब आप इस बोर्ड को यूज करोगे, अगर ज़्यादा साउंड रहता है तो इसमें हीट सिंक जो है काफ़ी हीट हो जाता है, उसके वजह से आईसी भी जल्दी ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे मैं जब ये फ़ैन लगा दूंगा इसमें तो ये हीट सिंक को कूल करके रखेगा और उससे क्या होगा कि आपका जो आईसी है लॉन्ग टाइम तक चलता रहेगा। तो इसका Connection किस प्रकार से करेंगे वो मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा। तो इससे पहले मैं जो इसमें Transformer यूज करूंगा दोस्तों, तो यहाँ पे बारह जीरो बारह का ये Transformer था, लेकिन इसमें मैं जीरो बारह का मैंने यहाँ पे अलग से वायर निकाला है, जो कि ये अलग से जीरो बारह है। तो फ़ैन को चलाने के लिए मैं ये जीरो बारह यूज करूँगा और उसके साथ जो मैं पैनल यूज करूँगा उसको चलाने के लिए मैं इस सप्लाई का यूज करूँगा। बाकी यहाँ पे जो बारह जीरो बारह है आप यहाँ से इस Home Theater में Connection कर सकते हो। हालांकि मैं इस बारह जीरो बारह के सप्लाई से भी जो है इसका Connection कर सकता हूँ, लेकिन इससे क्या होगा दोस्तों कि हमिंग का प्रॉब्लम आ जाता है। और ये जो Transformer था दोस्तों पहले बारह जीरो बारह ही था, मैंने इसको मॉडिफाई करके यहाँ से ये जीरो बारह का मैंने लूप निकाला है। अगर आप देखना चाहते हैं कि इसको मैंने किस प्रकार से इस वोल्टेज को मैंने निकाला है, तो इससे पहले मैंने इसी टॉपिक के ऊपर वीडियो डाला था, तो आप वो वीडियो कंप्लीट वॉच कीजिए, फिर आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि जो सिंपली बारह जीरो बारह का Transformer होता है उसमें आप जीरो बारह का ये Connection किस प्रकार से कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है इसमें वॉल्यूम और बेस के लिए जो वॉल्यूम कंट्रोल होता है उस दोनों का Connection करूँगा। इससे पहले भी मेरे चैनल पे काफ़ी ऐसे Home Theater Board है जिसका मैंने कंप्लीट Wiring करके दिखाया है। अगर वो आपने वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। इससे पहले मैं थोड़ा इस बोर्ड के डिटेल्स के बारे में मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं सबसे बड़ा सॉकेट यहाँ पे लगा हुआ है, तो यहाँ पे बारह जीरो बारह का सप्लाई होगा, जो कि दो से तीन एम्पियर का Transformer आप लगाओगे तो बहुत अच्छा से ये काम करेगा। और जस्ट उसके यहाँ पे लेफ्ट साइड में एसपी करके लिखा हुआ है, तो ये स्पीकर जो है सैटेलाइट के लिए लेफ्ट और राइट, तो आप इसमें दो स्पीकर भी यूज कर सकते हो और चार स्पीकर भी यूज कर सकते हो। अगर आप चार स्पीकर यूज करते हो तो दो स्पीकर को आपको जो है पैरेलल में रखना होगा और वो आपका एट ओम का लगाना होगा। लेकिन आप एक स्पीकर यूज करते हो तो फोर ओम आराम से ये चल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी सारे इसमें जो है पिन बने हुए हैं। तो यहाँ पे जो पहला वाला पिन है वो पाँच वोल्ट सप्लाई के लिए यहाँ पे आता है। बाकी यहाँ पे जो आप पिन देख रहे हैं तो इसमें जो है मेन हमारा जो ऑडियो इनपुट होगा दोस्तों यही दोनों होगा, बाकी ये दोनों हमारा जो है ट्रेबल के लिए जाता है, जो कि सर्किट इसको अलग से बनाया जाता है, लेकिन ये इसमें कोई ट्रेबल का Connection नहीं है, इसी वजह से ये खाली रहेगा। उसके बाद यहाँ पे बेस के लिए तीन पॉइंट दिए गए हैं, तो इसमें हम बेस के लिए पोटेंशियोमीटर लगाएंगे, प्लस में यहाँ पे बूफर लिखा हुआ है तो सब वूफर को लगाएंगे, जो कि 20 वाट 4 ओम को लोड पर आप इसको दे सकते हो। और यहाँ पे 7805 का एक सॉकेट बना हुआ है जिसपे आप वोल्टेज रेगुलेटर भी लगा सकते हो, चाहे नहीं भी लगा सकते हो, अलग से इसका भी Connection कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले मैं इसमें पोटेंशियोमीटर का Connection करूँगा। तो यहाँ पे जो आप पोटेंशियोमीटर देख रहे हैं, ये मैंने 47K का मैंने यूज किया है, जो कि मैं साउंड के लिए यूज करने वाला हूँ, और ये डुअल चैनल का है। और बेस के लिए मैं ये 100K का ये पोटेंशियोमीटर यूज करने वाला हूँ, जो कि ये तीन पिन का है। तो यहाँ पे जो मेन हमारा पोटेंशियोमीटर है उसमें कुछ इस प्रकार से जो है वायर को कनेक्ट कर लेंगे, दोनों बीच वाला आउटपुट होता है। बाकी ये जो हमारा येलो कलर है वो हमारा ग्राउंड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो येलो वाला है वो हमारा ग्राउंड है, बाकी ऑरेंज और ग्रीन हमारा लेफ्ट राइट यहाँ से आउटपुट होता है, ठीक है। तो इसको हम इनपुट देने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पे एक सॉकेट लगा दूंगा, जिससे क्या होता है कि इसमें मैं कनेक्ट कर सकूं। तो चलिए मैं यहाँ पे एक कनेक्टर को इसमें लगा देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पे जो है Connection कर लेता हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार का ये पिन है और इसको मैं पोटेंशियोमीटर के पिन में Connection कर देता हूँ। तो यहाँ पे ये जो कनेक्टर है इसका बीच वाला हमेशा ग्राउंड होता है, तो उसको व्हाइट वाले को मैंने ग्राउंड में डाल दिया है। बाकी ये जो लेफ्ट और राइट ऑरेंज और ग्रीन कलर का है उसको मैंने यहाँ पे लेफ्ट राइट के इनपुट पर मैंने दे दिया है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो तीन वायर आता है तो येलो वाला हमारा ग्राउंड होगा। तो यहाँ पे देखिए मैं इसका Connection कहाँ पे करूँगा। तो बेस के लिए यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बाईस के का जो है दो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं। तो यही दोनों पिन जो हमारा बाईस के का जहाँ पे जाता है इस पॉइंट पे जाता है और इस पॉइंट पे जाता है। तो यहाँ पे और यहाँ पे लेफ्ट राइट को देखते हुए मैं यहाँ पे Connection कर दूंगा। और ये वाला पॉइंट जो दोस्तों हमारा ग्राउंड का आता है और ये वाला पॉइंट यहाँ पे ग्राउंड आता है, ये जंपर लगा हुआ है बीच में, ठीक है। ये यहाँ पे जंपर लगा हुआ है यहाँ पे। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है इसका Connection कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैंने पोटेंशियोमीटर का इनपुट का मैंने Connection कर दिया है, आप इस वायर के ज़रिए देख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो चुका है यहाँ पे ये मेन पोटेंशियोमीटर। उसके लिए उसके बाद मैं बेस का यहाँ पे Connection करूँगा। तो यहाँ पे जो है तीन पिन वाला ये पोटेंशियोमीटर है, जो तीसरा नंबर पिन है वो ग्राउंड है, ये इनपुट है, ये आउटपुट है। तो यहाँ पे जो बूफर का यहाँ पे बेस के लिए जो लिखा हुआ है और यहाँ पे तीन पॉइंट बने हुए हैं, तो उसी में मैं इसका Connection करने वाला हूँ। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट देख रहे हो वो ग्राउंड होगा, बाकी ये बीच वाला होगा और ये फर्स्ट वाला पिन होगा। तो यहाँ पे इस प्रकार से जो अगर इसको पकड़ेंगे तो ये आमने सामने इसका Connection हो जाएगा। जो ग्रीन वाला होगा वो यहाँ इसके साथ होगा और जो येलो वाला होगा बीच के साथ होगा और जो पहला नंबर पिन होगा वो पहला वाले पिन के साथ होगा, जो डायरेक्ट इसके साथ होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे इसका Connection कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने बेस के पोटेंशियोमीटर का Connection मैंने कर दिया है और इस वायर को देख सकते हैं और इस पॉइंट को देख सकते हैं। तो यहाँ पे हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों मैं क्या करूँगा कि यहाँ पे स्पीकर जो है मैं यहाँ पे कनेक्ट कर दूँगा। तो मैं यहाँ पे चार इंच का यहाँ पे ये फोर ओम बीस वाट का मैं स्पीकर यूज कर रहा हूँ सैटेलाइट के लिए। तो स्पीकर के लिए दोस्तों यहाँ पे जो आप देख सकते हैं तीन पॉइंट निकला हुआ है, तो बीच वाला हमारा ग्राउंड है, बाकी ऊपर नीचे जो हमारा लेफ्ट राइट है। तो मैं यहाँ पे दो स्पीकर जो है यूज कर रहा हूँ, जो कि कुछ इस प्रकार का है यहाँ पे, ठीक है। और ये चार चार इंच का है। तो इस दोनों का जो ग्राउंड वाला वायर है दोस्तों एक साथ मैं शॉर्ट कर लूँगा यहाँ पे। तो कुछ इस प्रकार से जो है मैंने दोनों स्पीकर एक एक वायर को मैंने एक साथ जोड़ लिया है और यहाँ पे लेफ्ट और राइट, तो ये तीन पॉइंट हो गया है। तो इसी तीनों पॉइंट को मैं यहाँ पे जो है कनेक्ट कर लूँगा इस बोर्ड पे। तो यहाँ पे स्पीकर का आप देख सकते हैं दो ग्राउंड का वायर है, उसको मैंने बीच वाले में मैंने Connection कर लिया है और बाकी ये रेड वाला है वो लेफ्ट राइट हमारा हो चुका है। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ यहाँ पे, बहुत ही सिंपल है। स्पीकर का दो वायर जो हमारा ब्लैक है वो बीच वाले में ग्राउंड दे दिया है। उसके बाद जो स्पीकर के एक एक पॉइंट बचा उसको मैंने लेफ्ट राइट में मैंने Connection यहाँ पे कर दिया है। तो ये स्पीकर का भी हो चुका है। उसके बाद मैं यहाँ पे सब वूफर का Connection करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मेरे पास पाँच इंच का जो है फोर ओम बीस वाट का भी ये सब वूफर है। तो इस सब वूफर को मैं यहाँ पे Connection करने वाला हूँ। आप यहाँ पे वूफर जो लिखा हुआ देख सकते हैं, तो उसको मैं माइनस प्लस को देखते हुए मैं यहाँ पे Connection कर दूंगा। तो यहाँ पे मैंने जो है वूफर का भी Connection कर दिया है, जो कि यहाँ पे सब वूफर है, बेस इसमें आएगा। तो दोस्तों यहाँ पे लगभग ये हमारा जो है स्पीकर और सब वूफर और यहाँ पे पोटेंशियोमीटर का Connection हो चुका है। अब बचा मेरा Connection दोस्तों जो इस फैन का और इस Transformer का। तो Transformer का बहुत ही सिंपल Connection है। ये जो बारह जीरो बारह का Connection है यहाँ से, तो यहाँ से आप बारह जीरो बारह का Connection कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे फैन चलाने के लिए आपको ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ेगा और इस बारह वोल्ट का जो सप्लाई है उसको प्योर डीसी बनाने के लिए मैं यहाँ पे जो है एक छोटा सा ब्रिज रेक्टिफायर बनाऊंगा। तो चलिए इस Transformer को साइड में रखते हैं। सबसे पहले एक छोटा सा ब्रिज रेक्टिफायर बनाते हैं।
तो यहाँ पे चार डायोड है जो कि चार हज़ार सात आप ले सकते हो और इसका जो मैं ब्रिज रेक्टिफायर बनाऊंगा और उसके साथ यहाँ पे एक बाईस सौ यू एफ पच्चीस वोल्ट का यहाँ पे कैपेसिटर ले रखा है मैंने और यहाँ पे एक अठहत्तर जीरो पाँच वोल्टेज रेगुलेटर है और उस, उसके साथ ये एक हीट सिंक है। हालांकि ये हीट नहीं करेगा अगर इसमें Connection करते हो क्योंकि इसका ज़्यादा एम्पियर भी नहीं है, ठीक है। तो इसमें हम नहीं लगाएंगे फिर भी चलेगा, लेकिन मैं यहाँ पे लगा देता हूँ ताकि थोड़ा भी हीट हो तो ये आपका जो है इसको ख़राब होने से बचा देगा। लेकिन आप अगर यहाँ पे लगाते हो तो हीट सिंक बहुत ही ज़रूरी है, तो यहाँ पे भी आप लगा सकते हो। लेकिन मैं इस सप्लाई के साथ लगाऊंगा दोस्तों तो क्या होगा, यहाँ पे हमिंग कम हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो सबसे पहले ब्रिज रेक्टिफायर बना लेता हूँ। तो ब्रिज रेक्टिफायर किस प्रकार से बनाना है तो बहुत आसान तरीका दोस्तों। ये जो व्हाइट वाला पट्टी देख रहा है उसको दो डायोड को कुछ इस प्रकार से जो है Connection कर लेना है। यहाँ पे जो यहाँ पे व्हाइट वाला पट्टी है उसको एक साथ Connection यहाँ पे कर लेना है और उसके बाद ब्लैक वाले पट्टी को एक साथ यहाँ पे जोड़ लेना है यहाँ पे। तो एक को मैंने यहाँ पे व्हाइट वाले पट्टी के साथ जोड़ा था और एक वाले को मैंने ब्लैक साथ जोड़ा था। तो उसके बाद क्या करेंगे कि यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो है Connection यहाँ पे हम इसका जो है लगा देंगे। आप चाहे तो इस तरीका से भी लगा सकते हो और इस तरीका से लगा भी सकते हो। तो यहाँ पे Connection करने से क्या होगा दोस्तों कि एक व्हाइट पट्टी और एक ब्लैक पट्टी हमारा हो जाता है। तो यहाँ पे ये हो चुका है। चलिए मैं फालतू का जो ये लेग है उसको मैं कट कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा ये डायोड का ब्रिज मैंने बना लिया है और इसमें जो मैं कैपेसिटर का Connection करने वाला हूँ दोस्तों उसको आपको कहाँ पे करना होगा, जहाँ पे ये व्हाइट वाला पट्टी है, हालांकि ये माइनस होता है लेकिन इसमें जो है प्लस का Connection इसलिए होगा दोस्तों क्योंकि यहाँ पे जो हमारा सप्लाई बनेगा और इसमें जो माइनस आएगा और प्लस आएगा तो प्लस हमारा इनपुट यहाँ से होता है। मैंने बहुत सारे वीडियो में ऐसा बताया है कि यहाँ पे प्लस का Connection करना है और यहाँ पे माइनस करना है। हालांकि ये प्लस होता है और ये माइनस होता है, फिर भी इसमें क्या होता है दोस्तों कि डायोड एक ही दिशा में जो है वोल्टेज को आउटपुट करता है, ठीक है। इसी वजह से दोस्तों क्या है कि ये नेगेटिव है फिर भी यहाँ पॉजिटिव का Connection करना पड़ता है क्योंकि इस नेगेटिव वाले पिन से दोस्तों पॉजिटिव आता है और यहाँ से निकलता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ से जो है Connection कर लेता हूँ इस कैपेसिटर का। तो कैपेसिटर का जो प्लस वाला पिन है दोस्तों ये वाला है और जो माइनस होता है उसमें एक व्हाइट वाला पट्टी होता है। तो व्हाइट वाले पट्टी को दोस्तों मैं यहाँ पे जो है ब्लैक वाले पट्टी के साथ मैं Connection कर दूंगा यहाँ पे कुछ इस प्रकार से। और जो यहाँ पे कुछ नहीं है ये हमारा प्लस है तो इसको मैं यहाँ पे व्हाइट वाले पट्टी के साथ Connection कर दूंगा। हालांकि ये ब्लैक है लेकिन यहाँ से ये आउटपुट जो करता है प्लस, ठीक है, इसी वजह से इसका Connection यहाँ पे करना पड़ता है। तो ये हो चुका है।
तो चलिए थोड़ा इसमें मैं सोल्ड कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ब्रिज रेक्टिफायर मैंने बना लिया है और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे एक ब्लैक वाला पट्टी और एक ये सिल्वर वाला पट्टी दोनों साइड पे है। तो यहाँ पे हम Transformer का जो दो वायर आता है जीरो बारह का, यहाँ पे Connection करेंगे और यहाँ पे Connection करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों हमारा जो एसी बारह वोल्ट आएगा तो यहाँ से डीसी आउटपुट करेगा, ठीक है। तो यहाँ से प्लस आउटपुट करेगा और यहाँ पे माइनस आउटपुट करेगा। उसके बाद क्या है दोस्तों कि आप अठहत्तर जीरो पाँच का ये वोल्टेज रेगुलेटर है उसको दो जगह पे आप लगा सकते हो। ये ऑप्शनली है, चाहे तो आप इसके बोर्ड पे भी लगा सकते हो और इस ब्रिज रेक्टिफायर जो मैंने छोटा वाला बनाया है उस पर भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे क्या है कि अगर हम यहाँ पे लगाते हैं इस वोल्टेज रेगुलेटर को तो हमिंग का प्रॉब्लम इसमें नहीं रहेगा। अगर यहाँ पे लगाते हैं तो हो सकता है इसमें कुछ हमिंग का प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो चलिए मैं इसी के साथ मैं Connection कर दे रहा हूँ इसका। तो यहाँ पे इसका जो Connection करना दोस्तों बहुत ही इजी है। तो ये जो वोल्टेज रेगुलेटर का जो पहला नंबर पिन होता है वो हमारा इनपुट होता है, जिसमें आप 12 वोल्ट इनपुट दे सकते हो, और बीच वाला ग्राउंड होता है, और तीसरा नंबर पिन हमारा 5 वोल्ट आउटपुट करता है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है इसको माइनस प्लस को देखते हुए मैं इसका Connection कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ये प्लस है और यहाँ पे ये माइनस है, तो मैं कुछ इस प्रकार से इसका Connection यहाँ पे जो है कर ले रहा हूँ। तो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से मैंने Connection कर लिया, ये माइनस वाले को माइनस के साथ और इस प्लस को प्लस के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हो चुका है। और इसमें यहाँ पे सप्लाई देने के लिए मैं यहाँ पे जो है एक कनेक्टर यूज कर ले रहा हूँ, जो कि मैं इस मॉड्यूल में दूंगा। तो यहाँ पे मैंने इस मॉड्यूल को चलाने के लिए मैंने यहाँ पे एक छोटा सा सॉकेट लगा दिया है, जिससे इसको पाँच वोल्ट मिल सके। और उसके बाद यहाँ पे जो ये फ़ैन है दोस्तों, उसको मैं इस वायर को मैं यहाँ पे कनेक्ट कर लूँगा जहाँ पे इसका बारह वोल्ट आता है। तो ये जो फ़ैन है दोस्तों, इसको बारह वोल्ट चाहिए और इसको जो एम्पियर है बहुत ही कम चाहिए। तो यहाँ पे जो अठहत्तर जीरो पाँच का मैंने Connection किया था, तो यहाँ पे बारह वोल्ट आएगा। तो यहाँ पे प्लस को मैं प्लस के साथ यहाँ पे Connection कर दे रहा हूँ इस फ़ैन का। ये प्लस का हो चुका है और माइनस को मैं यहाँ पे इधर कर दे रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे ये फ़ैन का भी Connection हो चुका है। और ये जो दोनों पिन बचा दोस्तों, यहाँ पे एक ये पिन बचा है और एक ये पिन बचा है। तो इसमें मैं ये जो Transformer से मैंने जीरो बारह का लूप निकाला था उसका मैं Connection यहाँ पे कर दे रहा हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पे इसका Connection कर दे रहा हूँ। तो ये एक्स्ट्रा Connection हमारा जो है बारह वोल्ट का हो चुका है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है बारह जीरो बारह सप्लाई का। तो इसका Connection मैं यहाँ पे जो पिन बना हुआ है उसमें मैं कर दूंगा। तो ये जो बीच वाला ब्लैक वाला वायर है वो हमारा जीरो है, बाकी दोनों येलो वाला हमारा बारह और बारह है। तो मैं यहाँ पे इसका जो है Connection कर दे रहा हूँ।
तो दोस्तों लगभग हमारा यहाँ पे जो है स्पीकर, सबवूफर और यहाँ पे सप्लाई का भी Connection हो चुका है। ठीक है, मैं इसके बैक में ये रखूँगा। ठीक है, ये हो चुका है। और ये जो हमारा वायर है, जो कनेक्टर है, इसमें मैं लगा दूंगा ताकि इसको पाँच वोल्ट मिल सके। ठीक है, यहाँ पे ये हो चुका है। और उसके बाद ये जो हमारा वॉल्यूम से आता है एक कनेक्टर, उसको मैं यहाँ पे लगा दूंगा ताकि यहाँ से ये आउटपुट कर सके। तो दोस्तों लगभग हमारा यहाँ पे सा, सारा Connection हो चुका है। तो उसके बाद मैं इसमें सप्लाई दूंगा, लेकिन सप्लाई देने से पहले दोस्तों आप एक बार यहाँ पे फिर से Connection कंफर्म कर लो कि ये आपका जो है Connection सही है या गलत है। ठीक है, तो मैं यहाँ पे सभी Connection को देख लेता हूँ और मैं यहाँ पे पहले कार्ड में नहीं लगाऊंगा। कई बार क्या होता है कि दोस्तों ये हो सकता है कि यहाँ पे पाँच वोल्ट आउटपुट ना कर रहा हो, इसके वजह से आपका मॉड्यूल ख़राब हो जाए। इसीलिए पहले इसमें मल्टीमीटर से आप चेक कर लें कि यहाँ पे प्रॉपर पाँच वोल्ट बना रहा है कि नहीं बना रहा है। ठीक है, तो चलिए मैं यहाँ पे अब सप्लाई देता हूँ, उसके बाद मैं चेक करता हूँ इसमें वोल्टेज। ठीक, तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा फैन जो है यहाँ पे चालू हो चुका है और यहाँ पे मैं पाँच वोल्ट चेक करूँगा। हालांकि यहाँ पे जो है फैन चालू हो चुका है तो पाँच वोल्ट भी हमारा यहाँ पे आना ही चाहिए। ठीक है, तो मैं यहाँ पे डीसी को चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारा डीसी पाँच वोल्ट आ रहा है, मतलब ये हमारा जो ब्रिज रेक्टिफायर है बिल्कुल प्रॉपर से काम कर रहा है। तो मैं यहाँ पे इसको जो है लगा दूंगा और देख सकते हैं
FM mode.
यहाँ पे हमारा जो है ये एफएम मोड पे है।
AUX mode.
और दोस्तों हमारा जो इसमें किसी भी प्रकार का कोई एक्स्ट्रा हमिंग नहीं है, क्योंकि मैंने इसका जो सप्लाई है यहाँ पे दिया है। ठीक है, तो चलिए मैं इसमें जो है अब सॉन्ग को प्ले करता हूँ और फिर मैं देखता हूँ कि ये हमारा जो है किस प्रकार से काम कर रहा है। तो यहाँ पे मैं ऑक्स इनपुट कर दे रहा हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पे जो है हमारा ये Home Theater Board बहुत अच्छा से काम कर रहा है और फैन भी हमारा बहुत अच्छा से चल रहा है और यहाँ पे पैनल भी बहुत अच्छा से चल रहा है। और दोस्तों आप बोलोगे कि यहाँ पे यूएसबी लगाने के बाद वोल्टेज ड्रॉप तो नहीं होगा, ये बार बार बंद और चालू तो नहीं होगा दोस्तों, ये बिल्कुल चालू और बंद नहीं होगा दोस्तों। मैं आपको एक बार वो भी चेक करके दिखा देता हूँ, क्योंकि यूएसबी जब लगाते हैं तो इसमें कुछ वोल्टेज जो है एक्स्ट्रा वोल्टेज लेता है। तो यहाँ पे हम इसको लगा देते हैं और एक बार यूएसबी से भी सॉन्ग प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे हमारा कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है,
Play by USB drive.
यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं हो रही, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत अच्छा से काम कर रहा है और यहाँ पे जो हमारा हीट सिंक है उतना गर्म नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे Cooling Fan लगा हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप Cooling Fan लगाते हो तो आप इसको कुछ इस डायरेक्शन में लगाएं कि यहाँ पे ये जो हवा है ये पीछे की ओर फेंके। इससे क्या होता है कि यहाँ पे जो हीट होता है और हीट में जो यहाँ पे एयर बनता है, जो गर्म एयर बनता है, उसको लेकर बाहर फेंकता है, ठीक है। बहुत लोग क्या करते हैं कि जिस प्रकार से मैंने अभी लगाया था, जो हवा जो क्या है कि इस पर लगेगा, ठीक है, तो इस पे इस प्रकार से फैन को नहीं लगाना है कि हवा इस पे लगे। आपको इस प्रकार से फैन लगाना है कि ये जो हवा है यहाँ का, जो गर्म हवा है इस हीट सिंक का, आपको बाहर फेंके, ठीक है। अगर यहाँ से ऐसे हवा जाएगा तो आसपास का जो हवा है इस हीट सिंक पर लगते हुए आगे जाएगा। इससे क्या होगा कि एयर जो होगा गर्म वाला वो बाहर की ओर फेंकेगा और ये आपका कूल रहेगा। आपने इन्वर्टर या बड़े-बड़े एम्पलीफायर में भी जो फैन लगा हुआ देखा है उसका एयर बाहर की ओर निकलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लगाए, ना कि आपका जो हवा है कुछ इस प्रकार से इस पे लगे। इससे क्या होता है, अगर आप इस किसी कैबिनेट में लगाते हो तो बाहर का जो डस्ट है अंदर आ सकता है, इसीलिए हमेशा जो कूलिंग को उधर की ओर लगा के रखे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है इस Home Theater को कंप्लीट Wiring कर सकते हो और साथ में इस फैन का। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।